तो हेलो, नमस्कार, राम राम, सलाम मेरे दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कार्रवाई। तो सबसे पहले मैं आपको वो प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं जिससे आप फ्री में Credit Card से अपने Bank Account में रुपए ट्रांसफर कर सकते हैं, और उसके बाद हम बात करेंगे इसकी रेस्ट्रिक्शंस की या फिर लिमिटेशन क्या-क्या है इस तरीके की। तो चलो अब शुरू करते हैं अपनी Credit Card से Bank Account में फ्री में रुपए ट्रांसफर करने की प्रोसेस। तो सबसे पहले मैं ओपन करने वाला हूं PayTM एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में। उसके बाद मुझे स्कैन एंड पे पे क्लिक करके कोई भी बार कोड स्कैन करने के बाद पेमेंट कर सकता हूं, या फिर आपका कोई भी बार कोड अगर गैलरी में सेव है तो उसको सेलेक्ट करने के बाद भी आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही मैं बार कोड स्कैन करूंगा यहाँ पे ये अमाउंट मांगेगा। अमाउंट मुझे डालना है जो भी मुझे अपने Credit Card से पेमेंट करना है या फिर निकालना है। अमाउंट डालने के बाद आप देखेंगे नीचे यहाँ पे H D F C bank RuPay credit card लिखा आ रहा है मेरे पेमेंट मेथड में। तो यहाँ पे क्लिक करके मैं अपना पेमेंट मेथड भी चेंज कर सकता हूँ। क्योंकि मुझे Credit Card से लेना है तो इसलिए मैंने पे सिक्योरली पे क्लिक करूँगा और अपना ट्रांजैक्शन कोड डालने के बाद पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी पंद्रह सौ रुपये की पेमेंट मैंने एज ए डमी आपको करके दिखाई और ये मेरी सक्सेसफुल हो चुकी है। उसके बाद आप मज़े उठा सकते हैं स्क्रैच कार्ड का, जिसका कोई फ़ायदा नहीं होता। अब मैं आपको दिखा देता हूँ अपने मैसेज में जो मेरे रुपए कटे हैं, जो मेरे Credit Card से रुपए डिडक्ट हुए हैं। आप देख सकते हैं पंद्रह सौ रुपये मैंने पे किए थे तो पंद्रह सौ रुपये ही मेरे Credit Card से डिडक्ट हुए हैं और पंद्रह सौ रुपये साथ के साथ मेरे अकाउंट में जमा हो चुके हैं। इसी तरह मैं अपने PayTM में क्यूआर कोड स्कैन करके आपको दिखा देता हूं कैसे मैंने बारह हज़ार रुपये अपने Credit Card से Bank Account में ट्रांसफ़र किए और ये मेरा बारह हज़ार रुपये Credit Card से Bank Account में ट्रांसफ़र हो चुके हैं। तो अब बात कर लेते हैं इस तरीके की थोड़ी सी लिमिटेशन के बारे में। हमारी सबसे प्राइमरी नीड होती है आपका बिजनेस अकाउंट होना चाहिए जिसमें आप रुपए ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो बिजनेस अकाउंट आप किसी भी एप्लीकेशन पे जाके बिजनेस अकाउंट बना सकते हैं, जैसे कि Phonepe business, PayTM business, जी पे बिजनेस और भीम बिजनेस एप्लीकेशन। तो इन सारे एप्लीकेशन पे आप अपना बिजनेस अकाउंट बना के उसका क्यूआर कोड जनरेट करने के बाद उस क्यूआर कोड को स्कैन करने के बाद अपने Credit Card से बैंक में रुपए ट्रांसफर कर सकते हैं। तो इस तरीके में आपको सबसे पहले अपने Rupay Credit Card को अपने यूपीआई अकाउंट से लिंक करना होगा। आप अपने Rupay Credit Card को अपने Bank Account से कैसे लिंक कर सकते हैं उसकी जानकारी आपको आई बटन में मिल जाएगी। तो मैंने अभी तक अपने Credit Card को लगभग अठारह हजार रुपए के लिए यूज कर लिया है अपने Credit Card से यूपीआई के थ्रू पेमेंट करने के लिए। मैं आपको पूछना तो नहीं चाहता कि आप कितना खर्चा करते हैं, लेकिन फिर भी कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितना मैक्सिमम अपने Credit Card से Bank Account में ट्रांसफर किया है इस तरीके से। तो आज के लिए इतना ज्ञान काफी है मैं समझता हूं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, फालतू लगा हो तो डिसलाइक, और अपने Rupay credit card holders friend के साथ ये वीडियो करें शेयर ताकि वो आपके रुपए लौटा पाएं। धन्यवाद।